है है फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू बिट फ्यूम यह है लेरवल 5.3 के हिंदी टुटोरियल्स बहुत दिनों बाद मैं यह टुटोरियल्स शूट कर रहा हूं एक्चली बात यह है 5.4 लेरवल 5.4 के एक सेमिनार देना था जिसके लिए मैं उसी की प्रेपरेशन में लगा था और आप देख सकते हैं मैं वीडियो भी उसी के डाल रहा था तो जो सेमिनार होते थे मैं उसके वीडियो आपको दे देता था पर मैं आपसे माफी चाहता हूं बहुत दिनों बाद मैं डाल रहा हूं यह 5.3 हिंदी के टिटोरियल्स तो चलिए आज शुरू करते हैं और देखे हमने हमने यह तो पढ़ लिया था कि हम अपने HTML व्यू को कैसे और गराइज कर सकते हैं विद अब लेड हमने चुट्रोलर के बार में भी पढ़ लिया था कि हम अपने राउट को कैसे सभी कर सके हमाय पास जो क्वैरी आएंगी उसको हम कैसे हैंडल करेंगे अपने लेकिन हमने अभी तक यह नहीं देखा कि हम टेबल कैसे क्रिएट करेंगे अब आप सोच रहे होंगे टेबल क्या क्रिएट करना है प्यश्पी माइडमीन में जाओ या माइसी कुल में जाओ क्रिएट कर लो हाँ वो तो ठीक है लेकिन लेरवल आपको और भी अच्छा तरीका देता है टेबल्स क्रिएट करने का उसके लिए चलिए कमांड प्रॉम्ट स्टार्ट करते हैं मैं उस डिरेक्टरी में जाओंगा जहां पर मैंने अपना लेरवल इंस्टॉल किया है और सबस दूसरे काम के लिए हम एक और कमांड प्रॉम्ट स्ट एपस्क्ति क्या है चुससर पहले अपने लाइं क्रें करते हैं यह चांपने रूपन देखेब्न का यह तो इसको समझते हैं, देखिए, सबसे पहले लिखा है create user table, और यहां कुछ function है अपका schema, और यहां पर दिया हुँ है down का, यहां पर भी एक schema दिया हुआ है, जिसमें drop if exist, तो यह है क्या, देखिए, अप मतलब जब आप table बना रहे हैं, और down मतलब जब आप table को drop कर रहे हैं, तो वो तो सीरी सी बात है, जो भी table उसको drop कर दो, लेकिन अप में क्या है, यहां पर देखिए, schema है, schema क्या होता है, इसको ऐसे समझ सकते हैं, आपकी यह PHP way है, लेरेविल को बताने का, यह table मुझे बनानी है, table का नाम user है, और table का structure क्या है, वो यह पूरा दिया हुआ है, कि table में एक ID increment होगी, that means यह primary key होगी, फिर यह name है, email है, ऐसे करते करते हम पूरी description देते हैं, और यहां देख सकते हैं, आप यह timestamp दिया हुआ है, timestamp क्या करता है, आपका created at और updated at दोनों को बना देता है, और देखिए, दूसरे file में क्या है, दूसरे file है, create password reset file, तो यह हमारे कर दी, इनको delete हो गई, ठीक है, अब आप देखेंगे, यहां पे हमने एक model, जो level provide करता है, आपको यह model भी है, और हमने देखा भी था, हम और भी model बना सकते हैं, तो चलिए देखते हैं, आप हम काम कैसे करेंगे, हमें सबसे पहले migration मनाना है, तो हम जाएंगे अपने PHP artisan पे artisan, और यहां लिखेंगे make migration, अब हम यहां लिखेंगे कि हम किस तरह का migration बना रहे हैं, और सबसे important बात है, जैसा आप migration बना रहे हैं, वैसा ही नाम लिखिए, देखिए, जैसे हम मुझे बनाना है, create post table, तो जो मैंने कहा, वही लिखा, create post table, अब इसके बाद double dash लगा के create, औ लिखना है हमें, यह लेरेवल में table का नाम plural होता है, मतलब post नहीं, posts, user नहीं, users, ठीक है, तो चलिए इसको बना देते हैं, मैं enter करता हूँ, तो यह देखिए, created migration, अब यह बना कहां भई, यह यहां आएंगे हम migration में, और यह देखिए, यह बन के आ गया, created post table, और यहां पे ह हम यह structure को हम modify कर सकते हैं, add कर सकते हैं, कुछ हम elite कर सकते हैं, जैसे माली यहां पर मैंने लिख दिया name, name और यहां पर लिख दिया इसको string, ठीक है, तो यह तो कर सकते हैं, और obviously इसके बाद हमें model की भी ज़रुत पड़ेगी, तो हम यहां बनाएंगे, यहां जाएंगे होता है, plural नहीं होता है, ठीक है, तो यह post, तो यह देखिए, यह model भी बन गया यहां पर, यह देखिए, यह post model बन गया, लेकिन इससे भी easy चीज़ है, मैं आपको और अच्छे चीज़ बताता हूँ, माली जै मैं इसको delete कर देता हूँ, यह पहले मैंने post वाले model को delete कर दिया और फिर मैंने यह migration वाले model को भी delete कर दिया, इसको भी delete कर दिया, अब देखते हैं, हम दोनों को एक साथ कैसे बना सकते हैं, यहां पर simple क्या करना है, php artisan make model, और इसके बाद आपको लिख दिना है model का नाम, और फिर m, m for migration, और जो आप यहां नाम लिखेंगे, वैसा ही migration होता है, और देखें, यह आ गया, model created successfully, and migration also created successfully, देखें आप, यहां पर migration भी create हो गया, same, अभी हमने delete कर दिया था, लेकिन फिर से आ गया, और post model भी delete हो गया, देखें कितनी easy चीज़ है, एक line में आपका सारा काम हो गया, और ज्यादा कुछ लिखना भी नहीं पड़ा, यह ह table की कहानी, अब चली हम अब table बनाने का काम करते हैं, यहां पर obviously एक कोई post होता है, तो post का title होता है हमेशा, और title एक string में होता है, that means war card जो होता है, और एक body होती होती है, और body हमेशा बहुत सारे text से मिलके बनती है, तो हम उसको text करेंगे, यहां लिख देंगे body, और timestamp, ठीक है, ठीक हमने migration तो बना लिया, इस migration से हम table कैसे create करेंगे, तो again हम आते हैं अपने PHP artisan पे, PHP artisan, अब यहां पर आपको लिखना है migrate, migration हो गया, migrate करेंगे, और जैसे हम migrate पे enter करेंगे, तो यहां देखिए आपने इसमें कुछ error दे दिया, error क्यों दिया, क्योंकि हमने अभी database connection न से पहले इन सब चीज़ों को बंद कर लेते हैं, यह देखिए env file है, dot env file, और dot example भी है, example वाली नहीं, सिर्फ env, env पर जाएंगे, यहां पे देखिए बहुत सारी चीज़ लिखिए है, ज्यादा चीज़ों से आपको मतलब नहीं करना है, छेट शार नहीं करनी है, यह देखि हैं, यहां पे मैंने यह रहा मेरा database, लेरावल 5.3 और बाकी तो आप जनते ही हैं, तो अब देखिए connection हो गया है, अब मैं जाता हूँ, अब मैं इसको एंटर करता हूँ, तो आप देखेंगे, migrated create post table, that means यह जो हमने database के अंदर यह migration के था, इस migration के साब से उसने table हमारी बना द देखते हैं, यहां पे हम इसको करते हैं, refresh, और refresh किया तो यह देखिए, post table बन गई, तो यह कितना easy है, table बनाना, है ना, तो हमने table बना ली, अब माल लीजिए, आप ने यह table बनाई, लेकिन कुछ गढ़वड है, तो आप नहीं चाहते है, यह table सहीर परीके से बने, कुछ औ और नाम रखना था, माली जी, यह post table नाम रखने की बजाए, आपको blog नाम रखना था, तो आप क्या करेंगे, migration के बाद लिख देंगे, rollback, तो इसने जो table बनाई थी, वो वापस लेगा, enter करते हैं, और जैसे यह enter किया, अब यहां पे हम refresh करेंगे, तो देखिए, यह देख अगर exist करती इस नाम की table, तो उसको drop कर दीजे, ठीक है, वो drop हो गई, चली हमें drop तो नहीं करना है, हमें फिर से बना देना है, तो हम फिर से migrate करते हैं, और वही table फिर से बनके आ जाएगी हमारे पास, यह देखिए, post table फिर से बनके आ गई हमारे पास, ठीक है, तो कितना easy थ करके database से connect करना, और database में table create करना, है न, अच्छा, उसके अलावा मैं और चीज़ बता दूँ आपको, कि यहाँ पे आप बहुत सारी चीज़ें और लिख सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे लिख सकते हैं, माल लीजिए, यह आप कुछ यहाँ पे लिख रहे हैं, user ID माल obviously user ID negative दो होनी सकती, तो हम लिखेंगे unsigned, okay, तो यह unsigned हो जाएगा, negative कभी नहीं होगा, okay, तो आपने देखा यह कितना easy है, इन सब चीज़ें को use करना, और आप यहाँ पे क्या गर सकते हैं, और बहुत सारी चीज़ें हैं, आप यहाँ जड़ा इसको पढ़ें, और जो का answer आप comment में लिखें, कि आप यह migration ज़्यादा easy है, या direct यहाँ जाके table create करना वो ज़्यादा easy है, इसका answer दीजिए आप, तो मैं आपको फिर comment में बताऊँगा कि क्या सही है, और क्या easy है, तो सही और easy, दोनों चीज़े आपको पता लगेगी, प्लीज मुझे पहले आप यह बताई कि आप क्या use करते हैं, और क्या prefer करते हैं, आप उन्हें यह सीख लिया, आप तो जानते ही है, database में जाके direct table create करना, तो कौन सा easy है, वो आप मुझे बताए, फिर मैं आपको बताऊँगा कि कौन सा सही है, ठीक है, तो तब तक के लिए, bye bye, हम मिलेंगे next episode में, जह और कुछ नए चीज़े समझेंगे,